हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज वीडियो में एक टॉपिक देखेंगे आपका स्टडी जीके का कि विश्व में सर्वाधिक बड़ा, छोटा, लंबा और ऊंचा। ठीक है, यहाँ से दोस्तों इस वीडियो में लगभग आपके सौ क्वेश्चन कवर हो जाएंगे और जहाँ से जो आपका RRB NTPC एग्जाम आने वाला है उसमें आपको एक क्वेश्चन तो कम से कम मिलेगा, एक दो क्वेश्चन। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों पहला क्वेश्चन है आपका कि सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो दोस्तों वो है आपका एशिया, यानी सबसे बड़ा महाद्वीप आपका एशिया है। और दूसरे बात के दूसरा कौन सा आपका? अफ्रीका। और दोस्तों तीसरे पर आपका आता है उत्तरी अमेरिका। चौथा है दोस्तों आपका दक्षिणी अमेरिका। और बात करें पांचवें पर, पांचवें कौन सा आता है आपका? यहाँ आता आपका अंटार्कटिका। ठीक है, पांचवा हो गया आपका। और छठा आपका है यूरोप। और बात करें दोस्तों सबसे छोटा महाद्वीप तो वो आपका आता है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। यानी टोटल आपके सात महाद्वीप हैं। ठीक है, आपके एग्जाम में ये पूछा जाता है कितने महाद्वीप हैं टोटल, तो वो सात हैं। सबसे बड़ा आपका एशिया है, सबसे छोटा आपका ऑस्ट्रेलिया है। और दोस्तों कभी कभी क्या होता है आपका कि पहला ऑप्शन नहीं देगा, लास्ट का नहीं देगा, तो बीच में से आपको चार दे देगा उठा के। ठीक है, और पूछ लेगा इनमें से कि क्या आपका सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, सबसे छोटा इनमें कौन सा है। तो इस तरह से आपके क्वेश्चन बनते हैं। तो ये आपको सातों क्रम से याद होने चाहिए। ठीक है, पहले पे एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, अंटार्कटिका, यूरोप और उसके बाद आपका सबसे छोटा है ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन आपका कि सबसे बड़ा महासागर कौन सा आपका? तो दोस्तों सबसे बड़ा महासागर आपका प्रशांत महासागर है। अगर आपसे पूछा जाए सबसे बड़ा महासागर तो भी प्रशांत महासागर होता है आपका, और पूछे सबसे गहरा महासागर तो भी आपका प्रशांत महासागर ही होगा। ठीक है, और टोटल दोस्तों आपके पांच महासागर हैं। पहला आपका प्रशांत महासागर हो गया। बात करें दूसरा तो कौन सा होता है आपका? अटलांटिक होता है। और तीसरे दोस्तों आपका आता है हिंद महासागर। ठीक है, चौथा आपका दक्षिणी महासागर और दोस्तों पांचवा है आपका आर्कटिक महासागर। ठीक है, तो दोस्तों इस ये पांच महासागर होते हैं आपका। सबसे बड़ा प्रशांत महासागर, दूसरे पर आपका अटलांटिक आता है, तीसरे पे हिंद, चौथे दक्षिण महासागर और पांचवें पर आपका आर्कटिक महासागर। और दोस्तों इनको याद करने की शॉर्ट ट्रिक ध्यान रखना है आपको, एक पैसा याद रखना है, P A I S A. ठीक है, तो पी से आपको हो गया पैसिफिक महासागर, पैसिफिक ओशियन। ठीक है, ए से हो गया आपका अटलांटिक, आई से हो गया आपका इंडियन ओशियन। ठीक है, एस से आपको हो गया साउदर्न ओशियन और ए से आपको हो गया आर्कटिक महासागर। तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। ठीक है, वही याद रखना आपको, जो ए से आपका दो आते हैं, एक अटलांटिक एक आपका आर्कटिक, और जो अटलांटिक है वो आपका पहले आएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश। तो दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश जो आपका रूस है। और दोस्तों आपको छः सात क्रम याद रखने हैं। पहले पर आपका रूस है, दूसरे पर आपका कनाडा है, और तीसरे बात का तीसरे पर आपका आता है यूएसए यानी कि अमेरिका, और चौथे पर आपका है चीन, और पांचवें पर आपका आता है ब्राज़ील, ठीक है, और छठे पर आपका ऑस्ट्रेलिया, और सातवें पर आपका आता है भारत। तो दोस्तों ये सातों का क्रम है आपका क्षेत्रफल के अनुसार। इसमें क्या पूछ सकता है कि भारत का स्थान कौन सा क्षेत्रफल है, तो वो सातवां है, और सबसे पहले नंबर कौन सा क्षेत्रफल है, तो वो आपका रूस है, ठीक है। और दोस्तों एक क्वेश्चन और एग्जाम पूछा जाता है कि क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों में पाँचवें नंबर पर आपका कौन सा देश है, तो दोस्तों वो आपका आता है ब्राज़ील। क्षेत्रफल पाँचवां स्थान है ब्राज़ील का, और आपका जनसंख्या में भी पाँचवां स्थान है। और दोस्तों इनको याद करने की ट्रिक है आपका आर you see यानी रुक, ए सी ब्रेन, इससे आप इसको याद रख सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपका are you से हो गया रूस या रसिया, सी से आपको कनाडा, ए से आपको हो गया अमेरिका, सी से आपका हो गया चीन, बी आर से आपका हो गया ब्राज़ील, ए से आपका हो गया ऑस्ट्रेलिया, और I N से आपका हो गया इंडिया। इस तरह से इनको आप याद रख सकते हो। अगला क्वेश्चन आपका कि सबसे छोटा देश कौन सा क्षेत्रफल में, तो दोस्तों क्षेत्रफल की बात करें, जनसंख्या की बात करें, तो सबसे छोटा देश है वो आपका वेटिकन सिटी है, ठीक है, ये आपका यूरोप महाद्वीप में है। और दोस्तों इसका क्षेत्रफल कितना है आपका, इसका क्षेत्रफल लगभग आपका zero point four nine kilometre square, ठीक है। और बात करें इसकी जनसंख्या की, तो 2019 के अनुसार जनसंख्या थी इसकी आपकी 825, ठीक है, वेटिकन सिटी की। और बात करें सबसे बड़ा नगर कौन सा क्षेत्रफल, तो वो आपका है बीजिंग चीन का, ठीक है। इसका कितना क्षेत्रफल है आपका, लगभग क्षेत्रफल है आपका सोलह हज़ार आठ सौ आठ किलोमीटर स्क्वायर। ये दोस्तों आपको ध्यान से देखना है, अगर आप लूसेंट बुक से पढ़ने बैठोगे, लूसेंट जीके वाली से, तो वहाँ पे आपको बहुत सारी मिस्टेक मिल जाएंगी, ठीक है। और जो मैंने डाटा इसमें इकट्ठा किया वो आपका गूगल सर्च करके बहुत जगह से आपका एकदम जेन्युइन डाटा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका कि सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा आपका, तो दोस्तों वो है आपका चीन, यानी कि पहले पर आपका चीन आता है जनसंख्या में, दूसरे पर आपका है भारत, तीसरे पर आपका यूएसए, और चौथे पर आपका है इंडोनेशिया, और पांचवें पर आपका आता है ब्राज़ील, और छठे पर आपका है पाकिस्तान, ठीक है। और इनको याद करने की ट्रिक क्या है आपकी, सी आई ए और आई बी, ठीक है, पाक गए, ये आपको ध्यान रखना है। पाक से आपका पाकिस्तान हो गया, आई से आपका इंडोनेशिया हो गया, बी से आपका ब्राजील हो गया यहाँ पर, ठीक है, बी से ब्राजील हो गया, आई से इंडोनेशिया, सी से आपका चाइना, आई से आपका इंडिया, ए से आपका अमेरिका, ठीक है। इस तरह से इनको आप याद रख सकते हो। अगला क्वेश्चन है आपका कि सबसे कम जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो दोस्तों बताया पहले आपको कि वेटिकन सिटी आपका सबसे कम जनसंख्या वाला देश है और सबसे कम इसका आपका क्षेत्रफल है। और बात करें सर्वाधिक निर्वाचक संख्या वाला देश तो वो आपका भारत है। अगला आपका सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर कौन सा है? तो वो है दोस्तों आपका टोक्यो, जापान का नगर है, जिसकी जनसंख्या आपकी सर्वाधिक है। और बात करें सर्वाधिक सीमा वाला देश कि जानी कि जिस देश की सीमा सबसे लगती है तो वो है आपका चीन, इसकी सीमा आपका चौदह देशों से लगती है। लेकिन दोस्तों सीमा लगती है चौदह देशों से, लेकिन इसका जो विवाद चल रहा है वो आपका तेईस देशों से चल रहा है, ठीक है। तो ध्यान रखना है सर्वाधिक सीमा वाला देश जो होगा होगा आपका वो होगा चीन। अगला आपका विश्व में सबसे लंबी सीमा वाला देश, तो दोस्तों वो है आपका कनाडा, जिसकी सीमा की आपकी सबसे लंबी है, जो आपकी सीमा बनाता है यूएसए के साथ, तो सबसे लंबी सीमा रेखा है इसकी, ठीक है। ये कनाडा कहाँ है? ये आपका उत्तरी अमेरिका में है, उत्तरी अमेरिका में। और दोस्तों कनाडा की राजधानी क्या है आपकी? इसकी राजधानी आपकी ओटावा। अगला आपका सबसे छोटी सीमा वाला देश तो वो आपका जिब्राल्टर, ठीक है। इसकी सीमा जो सबसे छोटी सीमा है इसकी, इसके उत्तर में आपका स्पेन से सीमा बनाता है अपनी, स्पेन से, ठीक है, उत्तर में। अगला देखते हैं आपका कि सबसे बड़ा द्वीप कौन सा आपका, तो वो है दोस्तों आपका ग्रीनलैंड। जब मैंने आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व कराए थे ज्योग्राफी के, तो उसमें आपको बताया था। तो सबसे बड़ा द्वीप है आपका ग्रीनलैंड, पहले पे आपका आता है। बात करें दूसरे पे, तो दूसरे पे कौन सा आता है आपका? न्यू गिनी आता है, ठीक है। और तीसरे पे आपका आता है बोर्नियो, और चौथे दोस्तों आपका है मेडागास्कर। ये तीन चार नाम आपको याद रखने हैं। अगर दोस्तों बात करें एशिया का सबसे बड़ा द्वीप, तो वो आपका बोर्नियो, ठीक है, यानी कि आपका एशिया का सबसे बड़ा द्वीप है, एशिया का सबसे बड़ा द्वीप। और दोस्तों द्वीप क्या होता है आपका, तो जो स्थलखंड का विभाग जो आपका चारों तरफ से आपका पानी से घिरा रहता है वो आपका द्वीप कहलाता है, ठीक है। और बात करें प्रायद्वीप की, तो प्रायद्वीप क्या होता है आपका कि जो स्थलखंड का विभाग जो तीन तरफ से आपका जल हो और एक तरफ आपका स्थल हो, तो वो आपका प्रायद्वीप कहलाता है। और बात करें सबसे बड़ा द्वीप समूह तो वो है आपका इंडोनेशिया। और सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है, वो आपका माजुली, जो ब्रह्मपुत्र नदी पे है, ये आपका असम में है। सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा आपका? अरब प्रायद्वीप। सबसे बड़ा डेल्टा है वो है आपका सुंदरबन डेल्टा है, ठीक है, जो आपका सबसे बड़ा डेल्टा है। इसको दोस्तों आपको गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा भी बोलते हैं, गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा। और दोस्तों यह कहाँ है आपका? भारत और बांग्लादेश में है, भारत और बांग्लादेश में। अगला आपका सबसे लंबी नदी, तो दोस्तों सबसे लंबी नदी जो वो आपकी नील नदी है, ठीक है, ये आपकी अफ्रीका महाद्वीप में है, अफ्रीका महाद्वीप में। इसकी लंबाई कितनी है आपकी? इसकी लंबाई लगभग आपकी 6650 किलोमीटर। और बात करें दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो वो आपकी आती है अमेजन नदी, जिसकी लंबाई आपकी लगभग 6575 किलोमीटर, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और दोस्तों जो आपका मिस्र देश है उसका प्रसिद्ध एक बांध है असवान बांध, वो आपका नील नदी पे है, असवान बांध। ये आपका क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अगला आपका सबसे बड़ी नदी चौड़-, चौड़ी एवं बहाव की दृष्टि से कौन सी है, तो दोस्तों वो है आपके अमेजोन, अमेजन नदी, ठीक है। लंबी की बात करें तो वो आपकी नील नदी है, और सबसे बड़ी नदी चौड़ी और बहाव की दृष्टि से यानी आयतन की दृष्टि से तो वो आपकी अमेजन नदी है। ये कहाँ है? ये आपकी दक्षिणी अमेरिका में है, ठीक है। कितने देशों में बहती है ये आपकी? लगभग पांच देशों में बहती है। कौन कौन से में? ब्राजील में, पेरू, बोलिविया और आपका कोलंबिया, और एक है आपका इक्वाडोर, ठीक है। ये आपकी पांच देशों में बहती है नदी। अब बात करें सबसे छोटी नदी, तो वो आपकी डी नदी, ठीक है। ये कहाँ है? आपके यूएसए में, यानी कि अमेरिका में। अगला आपका सबसे लंबी सहायक नदी, तो वो है आपकी मेडिरा नदी। ये किसकी सहायक नदी है आपकी? ये दोस्तों आपकी अमेजन नदी की सहायक नदी है, ठीक है। इसकी लंबाई कितनी है आपकी? लगभग 3380 किलोमीटर है। और दोस्तों ब-, बात करें भारत के संदर्भ में, तो भारत की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो वो आपकी यमुना नदी है, जो कि आपकी गंगा की सहायक नदी है। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। अगला आपका विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? तो वो नदी है दोस्तों आपकी राइन नदी, ये आपकी यूरोप महाद्वीप में बहती है। अगला आपका सबसे व्यस्त नहर, तो ये दोस्तों आपकी है कीन नहर, जो कि आपकी जर्मनी में है, ठीक है। और दोस्तों ये कीन नहर जो आपकी उत्तरी सागर को ये बाल्टिक सागर से जोड़, जोड़ती है, उत्तरी सागर को आपका बाल्टिक सागर से जोड़ती है। अगला आपका सबसे बड़े झील, तो दोस्तों ये है आपकी कैस्पियन सागर, ठीक है, जो आपकी सबसे बड़ी झील है। और दोस्तों साथ में ये आपकी सबसे बड़ी खारे पानी की झील भी है, सबसे बड़ी खारे पानी की झील, ठीक है दोस्तों, इस वीडियो देख के सारे आप नोट जितने मैं आपको लिखवा रहा हूँ एक्स्ट्रा वो सभी आपको नोट करते रहना है साथ साथ। अगला क्वेश्चन आपका कि सबसे बड़ी ताज़े पानी की झील कौन सी है? तो दोस्तों वो है आपकी सुपीरियर झील, सुपीरियर झील। ठीक है, यानी सबसे बड़ी है आपकी ताज़े पानी की झील। ये कहाँ है आपकी? ये आपकी यूएसए और कनाडा की सीमा पर स्थित है। ठीक है, और बात करें सबसे गहरी झील तो वो है आपकी बैकाल झील, जो कि आपकी रूस में है। और सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? वो है आपकी काजिन सारा झील नेपाल। तो दोस्तों इसकी खोज अभी 2019 में की गई थी, काजिन सारा झील नेपाल की। और दोस्तों इससे पहले जो सबसे बड़ी, सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी थी? वो थी आपकी तिलिचो झील। ठीक है, तिलिचो, ठीक है, ये भी आपकी नेपाल में है। अगर दोस्तों आपके सामने ऑप्शन काजिन सारा झील नहीं दे रखा हो तो आपको तिलिचो झील सही आंसर करना है आपका। ठीक है, तिलिचो झील, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अगर दे रखा हो तो आपको यही मानना है काजिन सारा झील नेपाल में। और बात करें सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील, देखिए दोस्तों इन दोनों में फर्क है आपका। यहाँ पूछा सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील और इसमें पूछा आपका सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील, यानी कि जहाँ पे आपकी नाव चलती हो, तो वो है दोस्तों आपका टिटिकाका झील, ये आपकी दक्षिण अमेरिका में है। ठीक है, अगला आपका झील के अंदर झील कौन सी है? तो वो है दोस्तों आपकी मैनिटो झील, यानी झील के अंदर झील है आपकी, ये कहाँ है? आपकी कनाडा में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका कि सर्वाधिक लवणता वाली झील कौन सी है? तो दोस्तों ये है आपकी वान झील तुर्की में। ठीक है, इसमें सर्वाधिक लवणता पाई जाती है आपकी। और दोस्तों लवणता को हम मापते हैं प्रति थाउजेंड में। ठीक है, तो इसकी लवणता जो होती है वान झील की लगभग होती है आपकी 330 प्रति थाउजेंड। तो इस तरह से आप इसको डिनोट करते हैं। अगला आपका विश्व की सबसे नीची झील, तो ये आपका मृत सागर, इसकी जो समुद्र तल से आपका लगभग 440 मीटर नीचे है ये आपका। ठीक है, समुद्र तल से। और दोस्तों अगर बात करें खारे पानी की सबसे नीची झील, तो ये भी आपके मृत सागर हो जाएगी। ठीक है, अगला सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो वो है आपका हमिंग बर्ड, यानी संसार का सबसे छोटा पक्षी होता है ये हमिंग बर्ड। ठीक है, इसकी आपकी लंबाई कितनी होती है? लगभग पाँच से छः सेंटीमीटर होती है मात्र। और बात करें सबसे छोटा पक्षी, तो वो होता है आपका ऑस्ट्रिच, यानी कि शुतुरमुर्ग। ठीक है, जो इसका वजन कितना होता है? लगभग आपका डेढ़ क्विंटल तक होता है वजन, एक सौ पचास के जी तक शुतुरमुर्ग का। और इसकी ऊंचाई कितनी होती है लगभग? इसकी ऊंचाई लगभग होती है आपके तीन मीटर तक। अगला आपका सबसे विशालकाय पशु कौन सा है? तो वो है दोस्तों आपका ब्लू व्हेल। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका कि सबसे ऊंचा पशु कौन सा है? तो वो दोस्तों आपका होता है जिराफ, यानी जिराफ जो आपका सबसे ऊंचा पशु होता है। और सबसे बुद्धिमान पशु तो वो आपका चिंपैंजी होता है, यानी कि इंसान के बाद सबसे बुद्धिमान जो माना गया है वो आपका चिंपैंजी को माना गया है। अगला आपका सबसे लंबा वृक्ष, तो दोस्तों सबसे लंबा वृक्ष होता है आपका सिकोया, जो कि आपका कैलिफोर्निया में पाया जाता है।
कैलिफोर्निया यूएसए में। और बात करें सबसे बड़ा महाकाव्य तो वो दोस्तों है आपका महाभारत। और विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला वो है आपकी एंडीज पर्वतमाला, ये कहाँ है आपका? दक्षिण अमेरिका में है। और इसका सर्वोच्च शिखर कौन सा आपका? एकोंकागुआ, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, इसका सर्वोच्च शिखर, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है कई बार। और दोस्तों बात करें पहले तो आपका एंडीज होगा सबसे बड़ा पर्वतमाला, और दूसरे पर कौन सा आता है? वो दूसरे पर आपकी आती है रॉकी पर्वत पर्वतमाला, तीसरे पर आपकी आती है हिमालय, ठीक है। बात करें चौथे पर तो आप कौन सी आती है आपकी? Great dividing range. कभी दोस्तों मैं आपसे मैचिंग में पूछ लेता है ये सब चीज़ें आपके एग्जाम में। अगला आपका सबसे ऊंची पर्वतमाला कौन सी है? तो दोस्तों वो है आपकी हिमालय पर्वतमाला सबसे ऊंची है। ये कहाँ है आपका? दक्षिणी मध्य एशिया में है। और बात करें आपका सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? तो दोस्तों वो है आपका माउंट एवरेस्ट, जो कि आपका हिमालय का सर्वोच्च शिखर होता है, ठीक है। और सबसे ऊंचा पठार वो आपका पामीर यानी तिब्बत का पठार, जिसकी ऊंचाई लगभग कितनी है आपकी? पाँच हज़ार मीटर की ऊंचाई है। और बात करें सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म तो वो दोस्तों आपका गोरखपुर का है, ठीक, गोरखपुर यूपी में जो आपका, ठीक है, ये विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है यहाँ पे आपका। और बात करें सबसे ऊंची मीनार तो वो है दोस्तों आपकी कुतुब मीनार, जो भारत में आपका कहाँ है? नई दिल्ली में है। और बात करें सबसे लंबी दीवार तो दोस्तों वो है आपकी चीन की दीवार। अगला आपका कि सर्वाधिक वर्षा का स्थान कौन सा है? तो दोस्तों सर्वाधिक वर्षा जो होती है वो होती है आपकी मानसुनराम में, मेघालय में, ठीक है, विश्व में। और सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी तो दोस्तों ये है आपका आजोस डिल सेलिडो, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको क्या है आपका, ये आपका अर्जेंटीना और चिली में स्थित है, चिली की सीमा पर, ठीक है। और बात करें दूसरे नंबर कौन सा आता है आपका, दूसरे पर आपका आता है कोटोपैक्सी। कोटोपैक्सी कहाँ है आपका? ये आपका इक्वाडोर में है। और बात करें सबसे बड़ा ज्वालामुखी तो दोस्तों वो है आपका मोना लोआ, जो कि आपका हवाई द्वीप में है, हवाई द्वीप यानी कि यूएसए में, ठीक है। अगला आपका सबसे ऊंचा बांध दोस्तों वो आपका न्यूरिक बांध, जो कि आपका तजाकिस्तान में है। अगला है सबसे विशाल मंदिर कौन सा है? तो दोस्तों सबसे विशाल जो मंदिर है आपका पूरे वर्ल्ड में वो है आपका अंकोर वाट का मंदिर, जो कि आपका कंबोडिया में है। और सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? वो आपका सहारा रेगिस्तान है, जो कि आपका अफ्रीका महाद्वीप में है। अगला आपका सबसे ठंडा प्रदेश तो दोस्तों वो है आपका बोस्टोल अंटार्कटिका में, ठीक है। और सबसे ऊंची राजधानी वो आपकी लापाज बोलिविया में, यानी लापाज की जो बोलिविया की राजधानी आपका लापाज है वो आपकी सबसे ऊंची राजधानी है। अगला आपका सबसे विशाल जलसंधि तो दोस्तों ये आपका टाटा जलसंधि, ये आपका कहाँ है? ये आपकी रूस और सखालिन द्वीप के मध्य स्थित है, सखालिन द्वीप के मध्य, ठीक है। और बात करें सबसे चौड़ी जलसंधि तो दोस्तों वो है आपकी डेविस जलसंधि, जो कि आपकी ग्रीनलैंड और वेफिन वेनिस द्वीप पर स्थित है, ग्रीनलैंड और आपका बैफिन द्वीप। अगला दोस्तों आपका सबसे आखिरी क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे बड़ा सागर कौन सा है? दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा सागर जो आपका वो है दक्षिणी चीन सागर, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और दोस्तों ये मांग चाहिए जितने आपके वनडे एग्जाम होते हैं, जैसे कि आपका RRB NTPC हो गया, यूपीएसआई हो गया और आपका यूपी ट्रिपल एस के कोई भी एग्जाम हो गया, ठीक है, जैसे कि यूपी लेखपाल वगैरह हो गया, एसएससी हो गया, इन सभी एग्जामों में आपका इस वीडियो से कम से कम आपका एक से दो क्वेश्चन आपको देखने को कम से कम मिलेगा, ठीक है। इसलिए इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना। और दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और दोस्तों अगर आप RRB NTPC की तैयारी करना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें, क्योंकि यहाँ पे आपको लगातार मैथ, रीजनिंग और GS की वीडियो लगातार मिलते रहते हैं। तो दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग।